बॉक्स ओफिस पर अगले साल कई फिल्में रिलीज होने वाली हैं जबकि 2023 के आखिर महीने में भी कुछ बड़ी फिल्में रिलीज होने के लिए बची हुई है मश्गूर प्रोडक्शन कंपनी मैजॉक फिल्म्स ने बस अपकमिंग फिल्मों की रिलीज डेट अनाउंस कर दी है जिहां जिसमें राजकुमार राओ की स्त्री टू भी शामिल है इसके अलावा नौ और फिल्मों का नाम शामिल है जो आने वाले वर्षों में रिलीज होने वाली है आपको बता दिए कि साल 2023 के कई धमाकिदार फिल्में रिलीज हुई जिसे और्डियंस का मनुरंजन लेवल बरकरार रहा ये साल अभी खत्म होने को बाकी है मगर कई और फिल्में फैंस के इंटर्टेन्मेंट के लिए तयार है अब आपको बता दिए कि इसी कड़ी में बॉलिवुट के मशूर प्रोडियूसर दिनेश विजान दी 10 फिल्मों की रिलीज डेट अनौन्स करती है दिनेश विजान फिल्म इंडस्ट्री के सुल्चे हुए प्रोडियूसर माले जाते हैं हाली में उनके प्रोडक्शन हाउस मैडॉक फिल्म्स ने एक साथ 10 फिल्मों की रिलीज डेट अनौन्स की है जिसमें राजकुमार राओ और श्रधा कपूर की स्थरी टू से ले करके शाहिद कपूर और खृति सेनन की एन इंपॉसिबल लव स्टोरी फिल्म में शामिल है श्रधा कपूर के फिल्म अलु अरजुन की पुश्बा टू को टक कर दे सकती है ऐसा कहा जा रहा है अब आपको बता दे कि मैं जॉक फिल्म स्नेट 2023 से लेकर के 2025 तक में रिलीज होने वाले फिल्मों की रिलीज डेट लॉक कर दी है इसमें इस तरी 2 की रिलीज डेट 30 अगस्ट 2024 है आपको बता दे कि 15 अगस्ट 2024 को अलू अर्जुन की पुश्पा 2 को रिलीज किया जाएगा ऐसे में 15 दिन के गाप के बाद इन दो बड़ी फिल्मों के बीच काटे के टकर होते देखने को मिल सकती है वही अगर हम बात कर ले कि किस फिल्मों की रिलीज डेट को लॉक किया गया है कब रिलीज होगी मैज्ट जॉक्त फिल्म्स की बाकी फिल्में अगर हम बात कर ले हैपी टीचुस डे की तो 27 अक्टूबर को 2030 को ये रिलीज किया जाएगा साथी साथ ने शाहित कपूर कृति सैनन की फिल्म 9 फरवरी 2024 को रिलीज होगी मुनिया 29 मार्च 2024 को रिलीज होगी तो वही तहरान 26 अपरेल 2024 को रिलीज होगी स्काइ फोर्स की अगर हम बात कर लेए जो कि अक्षे कुमार लीड कर रहे हैं अक्षे कुमार उस फिल्म में अक्टर है, वो 2 अक्टूबर 2024 को रिलीज होगी, इसे के साथ ही 6 दिसम्बर 2024 को रिलीज किया जाएगा Vampires of a Vision अगर हम बात कर ले उसकी तो 14 फरवरी 2025 को रिलीज होगी, इसे के साथ ही 21 दस जनवरी 2025 को रिलीज होगी और अगर दिलेर के हम बात कर ले तो 10 अपरेल 2025 को इस फिल्म को रिलीज किया जाएगा Sky Force अक्षे कुमार के फिल्म है, इस मूवी के जर्ये शुकर पहाडियों के भाई, वीर पहाडिया जेब्यो कर रहे हैं वही 6 दिसंबर को रिलीज होने वाली छावा, विक्य कोशल और रश्मिका मंदाना की फिल्म है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक, शेर, कॉमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें साथी साथ जो बैल आइकन है, उसे क्लिक करना बिल्कुल भी ना बूले ताकि इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो को अपलोड करें, उसका नोटिफिकिशन आप तक आसानी से पहुँच जाए और आप आसानी से हमारे उस वीडियो तक पहुँच सके